इन पेड़ पौधों में भी एक निश्चित अवधि में होता है पतझड़ का मौसम, और जिस समय इन पेड़ों में होता है पतझड़ का मौसम तो उस समय होता क्या है कि हमारे आसपास कभी छत में, कभी बालकनी में, कभी गैलरी में बहुत सारे पत्ते इनके झड़ झड़ के गिरते रहते हैं। जब आंधी तूफान आता है तब तो ढेर सारे पत्ते इकट्ठे हो जाते हैं और उस समय हम लोग परेशान भी होते हैं कि नाहक ही ढेर सारे पत्ते गिर गए, हमारे आसपास ढेर सारी गंदगी फैला गए। पर ये जो पत्ते होते हैं ना, हर किसी के लिए गंदगी नहीं होते हैं, किसी किसी के लिए गंदगी होते हैं जिनको इन पत्तों को इस्तेमाल नहीं करना, यानी कि उनको ज़रूरत नहीं है। पर जिनको ज़रूरत है उनके लिए तो ये पत्ते किसी सोने से कम है क्या, अपना ब्लैक गोल्ड है ना। तो इन सूखे पत्तों की बहुत बड़ी कीमत है, इनकी कीमत को पहचानिए और जो आपके आसपास छत में, बालकनी में सूखे पत्ते झड़ रहे हैं उनको इस्तेमाल करिए। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत। आज कई दिनों के बाद कुछ मेडिकल इश्यूज़ थे, कई दिनों से कोई video नहीं आ रहा था, तो आज एक छोटा सा video आपके लिए लेके आई हूँ, सिर्फ उन लोगों के लिए जो लोग सोचते हैं ये कचरा है, अननेसेसरी हमारी बालकनी हमारी छत को गंदा कर गया, फेंक देते हैं। नहीं भाई, हर एक पत्ते की कीमत है। ये देखिए, ये लगभग दो दिन के पत्ते होंगे। अभी कल बारिश हुई थी तो बारिश की वजह से इसमें काफ़ी सारा भर गया है पानी। तो अब मैं क्या करूँगी, ये सारे के सारे पत्ते इसी में छोड़ दूँगी। लगभग एक हफ्ते बाद ये जो सूखे पत्ते हैं तो सारा पानी ये पी जाएंगे, तो पानी भी अपना यूटिलाइज हो जाएगा और ये पत्ते पानी में गल भी जाएंगे, यानी कि सड़ जाएंगे। देखिए, एक ये बोरी जो आप देख रहे हैं ना, अभी कुछ दिनों पहले इस बोरी में मैंने सारे इकट्ठे करे थे और बोरी बांध के यहाँ पे रख दी थी। बस पत्तों से खाद कैसे बनानी वो सब कुछ तो पहले ही video में मैंने एक बार शेयर किया हुआ, एक बार फिर से रिमाइंड करा देती हूँ। यहाँ पर तो फ़िलहाल बोरी में मैंने सिर्फ सूखे सूखे पत्ते मैंने भर के रख दिए हैं। बीच में दस पंद्रह दिन में इस बोरी में पानी थोड़ा-थोड़ा डालती रहूँगी। अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा अपना छाछ डाल सकते हैं, थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं, जल्दी से डिकम्पोज हो जाएंगे आपके पत्ते। आप अगर कुछ नहीं भी डालेंगे, जैसे कि इस बोरी में जो मैंने आपको दिखाया, मैंने कुछ भी नहीं डाला, सिर्फ यही सारे अपने सूखे पत्ते इकट्ठा किए थे एक महीने के लगभग और बस बोरी में भर के डाल दिया। अब फिर से जब मेरे बहुत सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो इनको मैं फिर से बोरी में भर दूंगी। बस हाँ, इन पत्तों की खाद बनने में थोड़ा सा वक्त लगता है और कुछ नहीं। बाकी सारे आपके हरे भरे पौधों के लिए पत्तों की खाद बेहद लाभदायक। तो छोटा सा एक रिमाइंडर video कि जो आंधी तूफ़ान में या रोज़मर्रा में जो आपकी छत पे, आपकी बालकनी में कचरा गिरता है, तो उस कचरे की कीमत को पहचानिए, अपने फ्री की ढेर सारी खाद बनाइए, वो भी पत्तों की।